अखिरकार एक हो ही गए पवन अक्षा, भोजपरी सुपिस्टार पवन सिंग और अक्षा सिंग के बीच में लडाई की खबरे आ रही थी लेकिन इन दिनों ये खबर आ रही है कि दोनों में सुल्य हो गई है ऐसी खबर जब से आई है उनके फैंस के बीच खुसी की लहर दोर पड़ी है और दोडने भी चाहिए क्योंकि ये दोनों साथ ही अच्छे लगते है और अब आप ये जानके चौक जाएंगे कि इन दोनों के बीच सुल्य का कारण भी इनके फैंस ही है जी हाँ पवन और अक्ष्रा अपने फेस्बुक एकाउंट इंस्टाग्राम एकाउंट पर लगातार उन्हें उनके फैंस ये कह रहे थे कि प्लीज आप अपनी लडाई छोड़कर एक हो जाएंगे और अपने फैंस का दिल रखने के लिए इस बार फिर से दोनों ने अपने मन मुटाओ को दूर कर एक हुए है तादे कि पवन अपने फैंस को भगवान का दर्जा देते हैं वो उनकी कोई बात नहीं टालते इसलिए सायद पवन अपने फैंस में बहुत लोग प्रिये भी ह कहीं आप ये तो नहीं सोच रहे हैं कि हम आपको कोई जूटी खबर दे रहे हैं जी नहीं हम आपको अब वो वीडियो दिखाएंगे जिसमें पवन और अक्षरा एक साथ अपने दोस्ती की खबर को पक्की करते निजार आ रहे हैं पहले आप उनका ये वीडियो देखिए में पवन सिंग ने अपने इंस्टाग्राम एकाउंट पर अपलोड किया जिसे देख कर ये पता चलता है कि पवन और अक्षरा के बीच अब सब कुछ ठीक हो चुका है आपको बता दे कि इससे पहले भी पवन और अक्षरा में कई बार बहुत बड़ी-बड़ी लडाईया हुई है लेकिन हर बार लडाई होती बहस होती रूट ना मनाना होता और सब कुछ ठीक हो जाता लेकिन इस बार पवन ने हदे पार कर दिए बाद बहस से सुरू हुई और अक्षरा की पिटाई पर जाकर खतम हुई जो बाद अक्षरा को दिल पर लग गई और लगनी भी च लेकिन जब पवन को अपनी गलती का एहसास हुआ और इसके लिए उन्होंने उन्से माफी मांगी तो अक्ष्रा का बे दिल पिघल गया और तो और इनके फैन्स पे लगातार बढ़ते दबाओ के कारण भी ये दोनों एक हुए हैं पवन और अक्ष्रा आप दोनों की चोड़ी इसी तरह फैन्स का इंटर्टेन्मेंट करती रहे हमारी यही दुआ है भोजपुरी जगेत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्स्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले